आज की iftaarspecial recipe में हम बनाएंगे मुंबई की फेमस chicken Kandi. आप इसको chicken Kandi कबाब भी कह सकते हैं। बहुत ही easy और क्विक बनने वाली रेसिपी, हमेशा की तरह I hope आपको पसंद आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना chicken Kandi. Chicken Kandi बनाने के लिए पहले हम एक मसाला प्रिपेयर करेंगे, जिसके लिए मैंने लिया है एक मुट्ठी हरा धनिया, आधी मुट्ठी पुदीना, दो हरी मिर्च, हाफ इंच अदरक का टुकड़ा, तीन से चार लहसुन के पीस और एक टीस्पून ज़ीरा। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाते हो तो मिर्ची आप दो से दो की जगह तीन चार भी ऐड कर सकते हो। अब मैं इसे क्रश कर लूँगी बिना पानी के। पानी हम इसमें ऐड नहीं करेंगे, जहाँ तक हो सके मिक्सी ग्राइंडर को पल्स मोड पे हम घुमा के इसे क्रश करेंगे। मसाला यहाँ पे मैंने क्रश कर लिया, देख सकते हैं पानी इसमें मैंने बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। अब हम chicken को मैरिनेट करेंगे। chicken यहाँ पे मैंने लिया है थ्री हंड्रेड ग्राम्स, इस तरह से पीसेस में कट कर लिया है। इसमें ऐड कर देंगे जो हमने मसाला ग्राइंड किया था, एक टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून क्रश की हुई काली मिर्च, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, एक टेबलस्पून विनेगर, दो टेबलस्पून दही। ज़्यादा मसाले इसमें ऐड नहीं होते, बस ये थोड़ी सी ही चीज़ें इसमें डालनी होती है। अब सारी चीज़ों को chicken के ऊपर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब इसे आधे घंटे के लिए साइड पे छोड़ देते हैं। आधे घंटे तक chicken को हमने मैरिनेट किया था। अब हम Kandi प्रिपेयर करेंगे। यहाँ पर ये मेरे पास है वुडन स्टिक्स यानी Kandi. इनको मैंने दस मिनट के लिए पानी में सोक कर दिया था ताकि जब हम इन्हें फ्राई करें तो ये तेल में जाके जले नहीं। अब एक एक करके chicken का पीस उठाएंगे और Kandi में लगाएंगे। दो तीन जितनी भी आपकी Kandi की साइज़ हो आप उतने लगा सकते हो। यहाँ पे मैं तीन पीस लगाऊंगी।
इसी तरह से सारे पीसेस में स्क्यूअर्स में फिक्स करूँगी। स्टिक्स यहाँ पे मैंने सारी रेडी कर ली। अब हमें चाहिए कोटिंग के लिए ब्रेड क्रम्स एक कप, अगर ज़्यादा लगेंगे तो फिर इसमें हम और ऐड करेंगे। दो अंडे यहाँ पे मैंने फेंट के लिए हैं, थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च पाउडर डाल के इन्हें फेंट लिया है। अब हम स्टिक्स को कोट करेंगे। सबसे पहले कोट करेंगे ब्रेड क्रम्स में, अच्छी तरह से प्रेस कर ले। इसके बाद हम इसे अंडे में डिप करेंगे और अब फिर से ब्रेड क्रम्स में कोट करेंगे। इस तरह से Kandi हमारी जो है बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। अच्छी तरह से चाहे तो हाथ से शेप दे ले या तो फिर नाइफ़ की भी हेल्प ले सकते हैं। इसी तरह से सारी Kandi हम रेडी कर लेंगे। chicken Kandi यहाँ पर मैंने सारी रेडी कर ली, कोट कर लिया मैंने इन्हें पहले ब्रेड क्रम्स में, फिर अंडे में, फिर फिर से ब्रेड क्रम्स में। आप अगर चाहें फ्रीज़ करना इन्हें तो इस स्टेज पर सिंगल लेयर में कंटेनर में स्टोर करके भी रख सकते हैं। फ्रीज़र में रख दीजिए और जब भी आपको ज़रूरत हो आप इन्हें फ्राई कर सकते हैं। मैं इन्हें डायरेक्टली पैन फ्राई करूँगी। तेल गरम हो गया, अब एक एक करके Kandi को तेल में ऐड करेंगे। जब एक साइड से फ्राई हो जाएगी तो टर्न करके दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। chicken Kandi को मैंने टर्न करके दूसरी साइड से भी फ्राई कर लिया। अब ये अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। अब मैं इसे किचन पेपर के ऊपर निकाल लूँगी। इसी तरह से मैं बाकी बची हुई Kandi भी फ्राई कर लूँगी। I hope आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई तो Like और Share ज़रूर करें और मुझे फीडबैक देना ना भूलें।